नए स्टॉक्स और नई ब्रोकरिज रिपोर्ट के साथ एक बार फिर्म में आपके सामने हाजिर हूँ इस अपते की ब्रोकरिज रिपोर्ट से हमने आपके लिए पाँच अलग-लग सेक्टर से चुनिंदा और क्वालिटी स्टॉक्स निकाले हैं यह सेक्टर है आईटी, फार पैसे लगाने पर निवेशकों की कमाई हो सकती है नमस्कार मैं हूँ तनुजा यादव आप देख रहे हैं Zeebusiness.com तो आए शुरू करते हैं आज का शोग इस अपते की ब्रोकरेज रिपोर्ट का पहला स्टॉक है TCS, TCS स्टार ग्रूप का दमधार IT शेर है जो लगबग अगर आप इस शेर के पिछले 5 साल का ट्रेक रिकॉर्ड देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये स्टॉक मल्टी बैगर रहा है यानि कि इस स्टॉक ने 150% से जाधा का रिटर्न दिया है दूसरा स्टॉक जिसे आप अपने पॉर्टफोलियो में शामिल कर सकते हैं वो है LIC, LIC अपने लिस्टिंग प्राइस से लगबग 24% तूट चुका है लेकिन इसके बाद भी ब्रोकरेज रिपोर्ट ने यहाँ अपना भरोसा बनाया हुआ है ब्रोकरेज कमपनी बैंक ओफ अमेरिका को लगता है कि यह शेर अभी भी 930 रुपे का लेवल छू सकता है इसलिए कमपनी ने इस शेर पर आउट परफॉर्म की रेटिंग को बरकरार रखा है वहीं गोल्में सेक्स ने यहाँ नूट्रल की रेटिंग दी है और 700 रुपे का टागेट प्राइस दिया है इसके लावा मोगन स्टेली ने यहाँ पर ओवरवेट की रेटिंग को बरकरार रखा है और टागेट प्राइस दिया है 5,090 रुपे इसके लावा जेफ्रीज ने यहाँ पर बाई की रेटिंग दी है और 5,036 रुपे का टागेट प्राइस दि अब brokerage company ICICI Securities ने यहाँ पर खरिदारी की राय दी है और 284 रुपे का target price दिया है इसके लावा मोतिलाल उस्वाल ने भी यहाँ पर buy की rating को बरकरार रखा है और 288 रुपे का target price दिया है इस वीडियो का आखरी stock जिसमें निवेशक पैसा लगा सकते हैं वो है State Bank of India State Bank of India की share पर brokerage company CLSA ने खरिदारी की सला दी है और 615 रुपे का target price दिया है इसके अलावा Edelweiss Securities ने यहाँ पर खरिदारी की सला दी है लेकिन target price दिया है 640 रुपे का आपको बता दे कि इस share में 42% तक के upside देखने को मिल सकते हैं तो यह रहे इस हफते के दंदार और solid stock इन शेरों ने इस हफते brokerage की report में अपनी जगा बनाई है अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो आपके से like और share ज़रूर करें अगले हफते फिर मिलेंगे नई brokerage report के साथ तब तक enjoy your weekends